दोस्तों ये DD free dish का Setup box है, तो इसमें WEAK SIGNAL का प्रॉब्लम आ गया है। तो इस प्रॉब्लम को आज ठीक करेंगे और जानेंगे कि इसमें ऐसा क्या दिक्कत है जिससे WEAK SIGNAL आया हुआ है। तो चलिए पहले मैं इसको आप लोग को चेक करके दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैं टीवी पे लगा दिया। अब यहाँ पे देखिए पहले No Signel है, अभी पिक्चर आएगा। तो देखिए अभी ये कट कट के पिक्चर आ रही है और ऐसे ही ये करीब आधे घंटे तक चलेगा और फिर ये वैसे ही WEAK SIGNAL का भी No Signel का भी सही चलेगा। इस तरीके से ये चलता है। तो यही प्रॉब्लम इस Setup box में आया हुआ है। अब दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम आपके Setup box में आ जाता है तो सबसे पहले आपको कंफर्म करना पड़ेगा कि ये Setup box का दिक्कत है या फिर छतरी एडजस्टमेंट का दिक्कत है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा कि अपनी Setup box को किसी दोस्त के घर ले जाके और चेक कर लेना होगा उसके छतरी में लगा के। अगर उसके यहाँ आपका Setup box में भी WEAK SIGNAL आ रहा है तो समझिए कि आपका Setup box ख़राब है, Setup box में ही दिक्कत है। लेकिन अगर वहाँ पे आपका Setup box सही काम कर जाता है, वहाँ पे WEAK SIGNAL नहीं होता है, नहीं दिखाता है, तो आप समझिए कि आपके छतरी को एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत है। तो ये पहले कंफर्म कर लें, उसके बाद ही Setup box को देखें। अगर Setup box में दिक्कत है तो Setup box को खोलें, वरना अपने छतरी का एडजस्टमेंट कराएं या खुद से अगर करना चाहते हैं तो कर लें। तो प्रॉब्लम आप लोग ने देख लिया। अब इस Setup box को खोलेंगे। तो चलिए पहले इसको खोल के और फिर देखते हैं इसमें क्या दिक्कत है। देखिए ये Setup box मैंने खोल लिया है। अब इसमें WEAK SIGNAL का बहुत सारा वीडियो आप यूट्यूब पे देखे होंगे, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि एक ही फॉल्ट हर WEAK SIGNAL में आता है, अलग-अलग का हर तरह का फॉल्ट होता है। तो आप लोग को जानना चाहिए कि क्या-क्या फॉल्ट WEAK SIGNAL में आता है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले क्या करना होगा कि ये जो सप्लाई ये कार्ड को जाती है वो सप्लाई चेक करना पड़ेगा। तो देखिए मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, यहाँ पे लिखा भी होता है कितना वोल्ट आना चाहिए। देखिए यहाँ पे आप लोग को दिख रहा होगा, यहाँ 3.3 वोल्ट, यहाँ ग्राउंड है, यहाँ 24 वोल्ट, यहाँ 12 वोल्ट, यहाँ पे ग्राउंड है और फिर यहाँ पे 5 वोल्ट रहता है जो कि लिखा हुआ नहीं है। तो ऐसे करके यहाँ वोल्टेज है, जो वोल्टेज लिखा हुआ है वो सामने मिलना चाहिए वायर पे। तो ये वोल्टेज हम चेक कर लेंगे। तो इस वायर को पहले इसको लाइट में लगाते हैं। अब देखिए जहाँ पे Setup box में लाइट दे दिया, अब ये थोड़ी देर में ऑन होगा। देखिए कुछ सेकंड में ये ऑन हो जाएगा। देखिए ऑन हो गया। अब यहाँ पे हम वोल्टेज चेक करेंगे। तो वोल्टेज चेक करने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा कि जैसे मल्टीमीटर का ये रेड प्रो और ब्लैक प्रो होता है, तो ब्लैक प्रो को ग्राउंड से कनेक्ट किया जाता है। तो छतरी से जो केबल आती है जो इसमें कसते हैं Setup box में, वो पॉइंट ग्राउंड होता है। ये बॉडी जो है प्लास्टिक का है, मेटल का होता तो बॉडी में भी टच कर लेते, ऐसे कहीं भी ग्राउंड हो जाता, लेकिन ये प्लास्टिक का है इसलिए यहाँ पे छतरी से जो केबल आती है जो कसते हैं यहाँ पे, यहाँ पे ग्राउंड कर लेंगे ब्लैक प्रो को। उसके बाद देखिए यहाँ पे मल्टीमीटर के रेंज को 200 के रेंज में रखना है डीसी वोल्ट में। देखिए यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आप लोग को, देखिए यहाँ पे 200 वोल्ट डीसी रेंज में रखना है। अब यहाँ पे हम चेक करेंगे, देखिए यहाँ पे अब दिखेगा आप लोग को, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम सबसे पहले वोल्टेज चेक करेंगे 3.3 वोल्ट, तो ठीक है ये वोल्टेज सही आ रही है। उसके बाद ये वोल्टेज है ग्राउंड, यहाँ पे कोई वोल्ट नहीं मिलेगा, यहाँ पे 24 वोल्ट मिलना चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे 12 वोल्ट मिलना चाहिए, 15 है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ग्राउंड है, उसके बाद यहाँ पे 5 वोल्ट यानी कि 3 वोल्ट मिल रहा है, यानी कि 3 से 5 वोल्ट मिलना चाहिए यहाँ पे भी, तो ठीक है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब देखिए यहाँ पे जो वोल्टेज चेक कर लिया, वो वोल्टेज अब ये कार्ड जो है इसमें सप्लाई मिलनी चाहिए। तो 3.3 वाले वायर को देखेंगे तो देखिए यहाँ पे लगी है, तो यहाँ पे 3.3 मिलना चाहिए, तो यहाँ पे भी वोल्टेज सही मिल रही है, ठीक है। ये ग्राउंड है, उसके बाद यहाँ पे 24 वोल्ट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे 12 वोल्ट 14.8, ठीक है। उसके बाद ये ग्राउंड है, उसके बाद यहाँ पे 3.3 वोल्ट, तो यहाँ पे 2.9 वोल्ट ही मिल रहा है और यहाँ पे 3 वोल्ट मिल रहा है, यहाँ पे 2.9 वोल्ट मिल रहा है। तो यहाँ पे देखना पड़ेगा, एक बार ये पावर बोर्ड को खोल के देखना पड़ेगा। दो तरह का पावर बोर्ड आता है, एक तो होता है कि 5 वोल्ट आना चाहिए और एक होता है कि दोनों पे 3 वोल्ट ही आना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो 3.3 वोल्ट लिखा हुआ है, तो ये एक पावर बोर्ड जो आता है जिसका ये सप्लाई और ये सप्लाई एक ही होता है, और एक दूसरे तरह का और दूसरा एक पावर बोर्ड होता है उसका यहाँ पे 5 वोल्ट आता है और यहाँ पे 3.3 वोल्ट आता है, लेकिन यहाँ पे दोनों पे सेम वोल्ट है, तो हमें यहाँ पे भी सेम वोल्ट मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कम मिल रहा है, यहाँ पे ज़्यादा मिल रहा है। तो एक बार हम पावर बोर्ड को खोल के देख लेंगे कि ये कौन सा पावर बोर्ड है, इसका 3.3 का प्रिंट एक ही है या 5 वोल्ट का भी है, तो इसको देख लेंगे। सबसे पहले इसका लाइट काटना पड़ेगा, Setup box का लाइट कट कर दिया। अब यहाँ पे इसको खोलना पड़ेगा, तो Setup box को खोल लेंगे। ये दो पेंच लगा हुआ है इसमें, तो इसको खोल लेते हैं। देखिए यहाँ पे हम पेंच को खोल लेंगे। चलिए इसको मैं खोल लिया।
देखिए यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पे 3.3 लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे, तो इधर ये है 3.3 का, तो यहाँ से देखिए एक ही प्रिंट है, तो यानी कि यहाँ पे 3.3 मिलेगा तो इस पे भी 3.3 मिलेगा, जो कि यहाँ पे कोई कोई पावर बोर्ड में 5 वोल्ट मिलता है। तो 3 से 5 वोल्ट यहाँ पे मिलेगा तो चल जाता है, लेकिन यहाँ पे एक ही किया हुआ है, तो यहाँ पे भी जो वोल्टेज मिलेगा 3.3 वो यहाँ पे भी मिलना चाहिए। तो अब हम देखेंगे कि यहाँ पे जो कम वोल्टेज आ रहा है वो दिक्कत है, क्योंकि यहाँ पे जो वोल्टेज मिलना चाहिए वही सेम वोल्टेज यहाँ पे मिलना चाहिए। एक बार और हम चेक कर लेंगे इसको। इसमें लाइट देता हूँ मैं सेट टॉप बॉक्स में, ठीक है, लाइट दे दिया। अब इसको हम एक बार और चेक कर लेते हैं, इसको हम चेक कर लेंगे। यहाँ पे कुछ दिक्कत लग रहा है कि यहाँ पे जो वोल्टेज है सेम यहाँ पे मिलना चाहिए, प्रिंट एक है 3 वोल्ट मिल रहा है, लेकिन यहाँ पे 2.9 वोल्ट 8 वोल्ट ऐसे हो जा रहा है। देखिए तो यहाँ पे कुछ दिक्कत है। देखिए यहाँ पे 3 वोल्ट, यहाँ पे हम थोड़ा वेट कर लेंगे, 3.1 3 वोल्ट, यानी कि 3 वोल्ट से यहाँ पे कम नहीं हो रहा है, लेकिन वहीं पे सेम प्रिंट है तो यहाँ पे भी कम नहीं होना चाहिए। लेकिन देखिए यहाँ पे 2.9 2.8 मतलब 3 वोल्ट यहाँ पे नहीं हो पा रहा है, तो यानी कि इस वायर में दिक्कत हो सकती है। ये भी एक कारण होता है WEAK SIGNAL का। तो यहाँ पे हम एक वायर दूसरी वायर लगाएंगे, इसको इस वायर को हम रिप्लेस करेंगे, ठीक है। तो इसको हम दूसरी वायर लगा के देखते हैं। तो चलिए इसको मैं एक वायर लगाता हूँ। अब देखिए एक बात समझ लीजिए कि मैं उस वायर पे देने जा रहा हूँ सप्लाई। देखिए यहाँ पे ये जो है ये पॉइंट जो है 3.3 वोल्ट का, देखिए यहाँ पे 3.3 लिखा हुआ है और यही प्रिंट सेम देखिए यहाँ पे आया हुआ है लास्ट में। तो ये लास्ट में आया हुआ है तो ये सेम प्रिंट है जैसे कि आप लोग देख रहे हैं। तो यहाँ पे जो वोल्टेज मिलना चाहिए वही यहाँ मिलना चाहिए, जो कि मिल भी रहा है। यहाँ पे वोल्टेज मिल रहा है जो ये वायर देखिए इस तरीके से, यहाँ से ये वायर का हम अगर ऐसे आएंगे पकड़े हुए तो यहाँ पे 3.3 मिल रहा है आखिर में, लेकिन अब यहाँ पे भी 3.3 है तो इस वायर को ऐसे पकड़ के आ रहे हैं, देखिए ये यहाँ पे इधर आ जा रहा है तो यहाँ पे 3.3 नहीं मिल रहा है, यहाँ पे 2.8 वोल्ट या 9 वोल्ट ऐसे मिल रहा है, जबकि यहाँ पे भी सेम ये वोल्टेज यहाँ मिलना चाहिए जो कि कम मिल रहा है। तो हम इस वायर को यहाँ से कट करेंगे और उसके बाद इसको यहाँ से कट करेंगे और यहाँ पे दूसरी वायर को जोड़ देते हैं। उसके बाद वोल्टेज चेक करके और टीवी में लगा के देख लेंगे कि सही होता है या अभी भी WEAK SIGNAL है। तो चलिए इस वायर को हम कट कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे इस वायर को हम कट कर देंगे क्योंकि इस वायर पे हमें शक है यहाँ पे वोल्टेज कम मिल रहा है, तो इस वायर को हमने कट कर दिया और इसके बाद यहाँ पे इस वायर को कट कर दिया। अब इसको हम निकाल देंगे।
देखिए इसको मैंने निकाल दिया कट करके। उसके बाद हम यहाँ पे अब दूसरी वायर को सोल्ड करेंगे। अब देखिए इस ब्लैक वायर को मैंने यहाँ कनेक्ट किया जहाँ से ये वायर चल रही थी कार्ड के सप्लाई के लिए, तो ये सर्किट में मैंने सोल्ड कर दिया यहाँ पे उसी के पॉइंट पे। और उसके बाद यहाँ पे यहाँ लग रही थी वायर, तो देखिए यहाँ पे मैं इसको यहाँ से सॉकेट जो है इसको यहाँ से कट करके और एक पिन को खाली निकाल लिया। देखिए यहाँ पे मैं अभी साइड करता हूँ, देखिए यहाँ पे, और यहीं तक ये काट दिया। यहाँ से एक वायर का जो जगह था, जैसे कि देखिए यहाँ पे ये वायर काटना हो तो हम यहाँ से काट लेंगे, वैसे ही यहाँ पे यहाँ से सटा के और मैंने चक्कू की मदद से ये कट कर दिया। और ये इसका पिन जो है जहाँ पे ये सप्लाई वाला वायर कनेक्ट था वहाँ पे मैंने ये वायर को सोल्ड कर दिया। अब ये ब्लैक वायर को यहाँ पे डायरेक्ट सोल्ड कर दिया। अब यहाँ पे हम वोल्टेज चेक कर लेंगे और उसके बाद टीवी पे लगा के और देख लेंगे कि अभी भी WEAK SIGNAL है या सही हो गया। तो चलिए इसको पहले हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं। इसमें लाइट देता हूँ मैं, Setup box ऑन हो गया। अब इसका वोल्टेज एक बार हम देख लेंगे। देखिए यहाँ पे मल्टीमीटर है, ठीक है। अब यहाँ पे हम ग्राउंड कर लेंगे ब्लैक प्रोब को और यहाँ पे हम वोल्टेज देख लेंगे। देखिए यहाँ पे, तो अब देखिए यहाँ पे सेम वोल्टेज मिलने लगा 3.1 वोल्ट, ठीक है, 3 वोल्ट, 3.1 वोल्ट, जो कि यहाँ पे सेम वोल्टेज मिल रहा था। देखिए 3 वोल्ट, 3.1 वोल्ट, इस तरीके से सेम वोल्टेज यहाँ पे भी मिलने लगा। अब क्या करेंगे कि इसको टीवी पे लगा के और देख लेते हैं कि इसका अभी भी वीक सिग्नल है या सही हो गया। और एक और मैंने बात बताई दो तरह का पावर, तो दूसरे पावर के बारे में भी मैं अभी बताऊंगा कि उसका 5 वोल्ट कैसे रहता है और इसका एक ही प्रिंट किया हुआ है, दो तरह का बोर्ड होता है। तो अभी मैं पहले इसको टीवी पे लगा के चेक कर लेते हैं, उसके बाद इसमें हम आगे देखते हैं। तो दोस्तों देखिए बिल्कुल ये ओके हो गया है, अब किसी प्रकार का WEAK SIGNAL नहीं आ रहा है और ये बिल्कुल ठीक है, सही से चल रहा है। वो वोल्टेज कम हो रहा था इसीलिए यहाँ पे WEAK SIGNAL हो रहा था, तो अब सेम वोल्टेज दोनों पॉइंट पे बन रहा है, इसलिए अब इसका WEAK SIGNAL problem दूर हो गया। अब देखिए ये Setup box बिल्कुल ओके हो चुका है। एक तो ये बोर्ड है जो कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे ये दोनों प्रिंट एक ही है। देखिए यहाँ से यहाँ दोनों प्रिंट एक है, सेम एक किया हुआ है। मैं आपको दूसरा दिखाता हूँ। तो देखिए मेरे पास ये दूसरा पावर बोर्ड है जो कि Setup box का ही है। तो देखिए यहाँ पे आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे 5 वोल्ट, देखिए उसके बाद यहाँ पे ग्राउंड, उसके बाद 24 वोल्ट, उसके बाद यहाँ 12 वोल्ट, उसके बाद यहाँ ग्राउंड, उसके बाद यहाँ पे 3.3 वोल्ट, जैसे कि आप लोग देख रहे होंगे। तो ऐसे करके ये सप्लाई है। तो इस बोर्ड में क्या किया हुआ है कि ये दोनों एक ही कर दिया है, लेकिन अगर इसको मैं पीछे की तरफ दिखाऊं तो देखिए जहाँ पे जो आखिरी वाला 5 वोल्ट है जो कि देखिए बिल्कुल अलग है, जहाँ पे 3.3 आखिरी वाला है जो कि बिल्कुल अलग है। देखिए ये प्रिंट अलग है और ये अलग है, ठीक है। अब ये कैसे 3.3, इसी से 3.3 मिलता है। यहाँ पे 5 वोल्ट मिलेगा, लेकिन यहाँ पे देखिए मैं आपको इस एस एम पी एस से लेके चलता हूँ, थोड़ा ट्रेसिंग कर लेंगे तो आप लोग को समझ में आ जाएगा। अब देखिए यहाँ से जैसे वोल्टेज कैसे आउट होता है, देखिए इसके लिए जो 5 वोल्ट आउट हो रहा है वो यहाँ पे देखिए इस पॉइंट से आउट हो रहा है, यहाँ से आउट होगा। यहाँ पे एक डायोड लगा हुआ है, डायोड के द्वारा सप्लाई यहाँ पे आ गई। अब यहाँ से देखिए एक यहाँ पे कॉयल लगी हुई है, देखिए ये जो है यहाँ पे कैपेसिटर लगा हुआ है और उसके बाद ये कॉयल लगी है, इस कॉयल के द्वारा सप्लाई यहाँ पे, यहाँ से देखिए ये प्रिंट के द्वारा सप्लाई यहाँ पे पहुँच गई, यहाँ 5 वोल्ट, ठीक है। अब यहीं से देखिए यहाँ पे एक पॉइंट है जो कि पीछे की तरफ देखेंगे तो देखिए एक डायोड लगा हुआ है, यहाँ से सप्लाई डायोड के द्वारा इस पॉइंट पे आई और यहाँ से देखिए ऐसे चला प्रिंट, और यहाँ पे फिर से देखेंगे तो देखिए यहाँ पे भी एक डायोड लगा हुआ है, तो ये डायोड के द्वारा ये 3.3 वोल्ट, तो यानी कि ये दो डायोड, सिर्फ ये दो डायोड सीरीज में लगने के कारण यहाँ पे 3.3 हो जाता है, वही 5 वोल्ट की सप्लाई। तो इस तरीके से यहाँ पे 3.3 है, यहाँ पे 5 वोल्ट है। तो इस बोर्ड में ऐसा कुछ नहीं है, दोनों एक ही कर दिया है। तो मैंने इस बोर्ड का भी आपको ट्रेसिंग करवाया 5 वोल्ट और 3 वोल्ट का। तो इस तरीके से दो तरह का आता है। तो कन्फ्यूज़न कहीं हो इसके लिए मैंने ये कन्फ्यूज़न भी दूर कर दिया है कि आप एक बोर्ड देखें तो उसमें आप कंफ्यूज हो जाएं कि एक में किया हुआ है तो ये कहीं ख़राब हो जाए, तो ऐसा कुछ नहीं होगा। ये दो तरह का बोर्ड आता है पावर सप्लाई। तो ये बिल्कुल ओके हो गया है। यही आज का वीडियो था। मैंने पूरी पूरी कोशिश करी है कि आप लोग के समझ में आ जाए, लेकिन फिर भी कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं ऐसा ही वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, thank you.